दोस्तों बात कर लेते हैं इंदौर मंडी के माहौल अपडेट रिपोर्ट के बारे में। साप्ताहिक समीक्षा रिपोर्ट क्या कह रही है इस सप्ताह के लेकर अगला जो सप्ताह आएगा उसमें कैसी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो मैं अपने निजी अनुमान के जरिए महाराष्ट्र, राजस्थान, दिल्ली आज़ादपुर और पूरा मध्य प्रदेश की विश्लेषण रिपोर्ट इस वीडियो में बताऊंगा। अनुरोध है आपसे, आशा करता हूं आपसे, अगर आपका भी अनुमान, आपके पास कोई जानकारी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम आपकी हर अपडेट, हर जानकारी पुष्टि करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें महाराष्ट्र की, और महाराष्ट्र की नहीं इंदौर मंडी की बात करें तो पिछला जो सप्ताह है, पिछला सप्ताह आवक कम आई है। परसों अंदरसों बीस से लेकर पच्चीस हज़ार कट्टे के बीच में आवक देखने को मिली है, लेकिन तेज़ी नहीं देखने को मिली है। तेज़ी का कारण ये है, नवरात्र का असर सीधा सीधा भाव पर पड़ता हुआ नज़र आया है। और नौ तारीख से लेकर चौदह तारीख जो एक्सपोर्ट है हर साल की तरह इस साल भी बंद हुआ है। ये तो हर साल बंद होता है। तो पंद्रह सोलह तारीख से जब भी निर्यात चालू होगा तब भी निर्यात का असर सीधे सीधे भाव पर पड़ता हुआ नजर आएगा, उछाल आती हुई संभावना बनती हुई नजर आएगी। क्योंकि दोस्तों अभी नवरात्र का भी असर देखने को मिला है और निर्यात का भी असर देखने को मिला है, तो आवक तो कम आई है। ऑल ओवर सप्ताह की अगर बात करें तो किसी दिन चवालीस सौ हाईएस्ट देखने को मिला था, नहीं तो मोस्टली जो भाव है इंदौर मंडी में वो किसान साथियों पैंतीस सौ, छत्तीस सौ, सैंतीस सौ, सुपर प्याज की बात करें उनतालीस, चालीस, इकतालीस सौ। परसों का जो भाव है उनतालीस, चालीस, इकतालीस सौ की रेंज में बिकता हुआ नज़र आया है ऑल ओवर मंडी में। यहीं पर किसान साथियों अगर बात करें ऑल ओवर मध्य प्रदेश की सेम कंडीशन बनती हुई नज़र आई है, ना ही ज़्यादा किसी मंडी में तेज़ी, ना ही ज़्यादा नरमी, सेम भाव, एवरेज एंड भाव जिसे हम बोल सकते हैं। जैसे अगर बात करें महाराष्ट्र की मंडियों की, तो महाराष्ट्र की मंडियों में उछाल तंगड़ी है, चार हज़ार से लेकर पैंतालीस सौ भाव। जैसे पुणे मंडी है, लासलगांव मंडी है, नासिक मंडी है, वहीं पर महाराष्ट्र की सोलापुर मंडी है, कोल्हापुर मंडी है। कई मंडियों की अगर विश्लेषण रिपोर्ट की बात करें तो कई विश्लेषण रिपोर्ट ऐसे हैं जो एक्टिव भरे नज़र आ रहे हैं, जहां पर अच्छी स्थिति, अच्छा मार्जिन देखने को मिल रहा है। जैसे आज की अगर बात करें तो आज पुणे मंडी में चार हज़ार से लेकर पैंतालीस सौ का भाव देखने को मिला था। अगर यही भाव अगले सप्ताह की बात करें तो अगला सप्ताह में बम्पर तेजी देखने को मिली है, पाँच हज़ार प्लस का भाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि निर्यात भी चालू हो जाएगा और नवरात्र भी नहीं रहेगा। तो ऐसे में उछाल अच्छी खासी पकड़ती हुई नज़र आ रही है। इस पिछले सप्ताह की अपेक्षा अगले सप्ताह की बात करें तो कहीं ना कहीं हमारे निजी अनुमान से बात करें तो कहीं ना कहीं तेज़ी आने की अच्छी कंडीशन देखने को मिलेगी, तेज़ी आ सकती है दोस्तों। अच्छा खासा पकड़ माहौल में देखने को मिल सकता है, अच्छी खासी जिसे हम उछाल कहते हैं, उछाल देखने को मिल सकती है। कहीं ना कहीं अच्छी खासी जो मार्जिन में उछाल है, जिसे हम तेज़ी बोलते हैं, तेज़ी देखने के जो आसार हैं वो बनते हुए नज़र आ सकते हैं। फिर भी किसान साथियों आपका निजी अनुमान क्या कह रहा है तो हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपका अनुमान क्या कह रहा है। अगर आप किसान भाई हैं, कहाँ से हैं, आपके पास कितना माल है, क्या अगले सप्ताह में उछाल आएगी, क्योंकि दोनों निर्यात और नवरात्र का असर नहीं देखने को मिलेगा, निर्यात का असर देखने को मिलेगा और नवरात्र भी नहीं होगा, तो तेज़ी आने की फुल उम्मीद नज़र आ, आ सकती है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रिपोर्ट के साथ, नई जानकारी नई अपडेट के साथ।